अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत ही famous story the wolf children को डिस्कस करने वाली हूँ। ये कहानी ली गई है माइक सैमुदा की कहानियों से, क्योंकि माइक सैमुदा एक ऐसा राइटर है जिसने समुद्री कहानियाँ, सच्ची कहानियाँ, मिस्टीरियस कहानियाँ और बच्चों के लिए बहुत ही इकसाम की कहानियाँ लिखी। ये कहानी भी माइक सैमुदा की कहानी से अडॉप्ट की गई है। डियर व्यूअर्स, बचपन में आपने मूवी देखी होगी the jungle book. The jungle book movie और the wolf children story में सिर्फ एक सिमिलर चीज़ है, वो ये है कि दोनों में मेन करेक्टर जो स्टोरी का होता है उसे परवान चढ़ाने वाला वुल्फ था या वोल्व्स थे, भेड़िए थे जिन्होंने इन्हें परवान चढ़ाया। So welcome to my channel learning studio 786। Let's start the story. छह आदमी लकड़ी से बनी हुई शिकार की मचान पर बैठे थे। मचान दिन की गर्मी में जल्दी जल्दी से बनाया गया था। अब गहरे होते झटपटे में आदमी जानते थे कि इनका तवील इंतज़ार जल्द ही ख़त्म हो जाएगा। इनके नीचे कमोबेश तीस मीटर दूर चींटियों का बनाया हुआ एक बड़ा सा टीला खड़ा था। आदमियों की तवज्जो जो थी इस पर ही मरकूज़ थी। आदमियों में से एक ने घबराए हुए अंदाज में अपने होंठों पर ज़ुबान फेरी। वो जानता था कि ये टीला चींटियों ने बहुत अर्सा पहले छोड़ दिया है। अब ये महज एक खोखली खोलनुमा गार थी। इसके अंदर जंगल की बलाएं रहती थी, यानी कहा गया था यहाँ पे डेमन्स रहते हैं। गुरूब आफ्ताब बलाओं के नमूदार होने का वक्त था। ये 9 अक्टूबर 1920 की तारीख थी। जंगल में हर कोई, यानी गांव में हर कोई जंगल की बलाओं के बारे में जानता था। उन्होंने इनके होंकने की और इनकी अजीबो गरीब आवाज़ें, चीखें सुनी हुई थी। बहुत से लोगों ने दर हकीकत डेमन्स को देखा था। देखने में वो आधी इंसान आधी जानवर जैसी थी। तोहम परस्त इनके खौफ से अब जंगल में कदम रखने की हिम्मत भी नहीं करते थे। जंगल गरूब, जंगल में जब गुरूब, सूरज गरूब होता तो अब गहरी सुर्ख रोशनी रोशनी नमूदार हुई थी। बड़ी बड़ी चमगादड़ों ने पहले पर फड़फड़ाती हुई मुंतज़र आदमियों के पास से गुजरी। अचानक टीले, चींटियों के टीले के तंग दहाने में नकलो हरकत हुई। मचान पर बैठे आदमियों के जिस्म तन गए। उनमें से एक तेज़ी से सांस खींचने लगा, जबकि दूसरी ने अब दूसरे ने अपनी बंदूक के दस्ते पर गिरफ्त मजबूत कर ली। कोई चीज़ चींटियों के टीले में से बाहर निकल रही थी। ये एक भरपूर जवान भेड़िया था। इसके पीछे एक और भेड़िया आया, फिर दो छोटे छोटे इसके बच्चे, फिर कोई और चीज़ नमूदार हुई। ये एक बला थी, बिल्कुल ऐसे जैसे गांव वालों ने कहा था, आधी इंसान और आधी जानवर।
इस बला के पीछे बहुत ही कम जसामत का एक और डेमन नमूदार हुआ। दोनों जानवरों के उलझे हुए बाल थे, जो जिनसे इनके चेहरे ढांपे हुए थे। दोनों हाथ पैरों के बल चल रहे थे। छलांगें लगाते हुए भेड़ियों के पीछे जाने से पहले उन्होंने एहतियात से इर्द गिर्द का जायज़ा लिया। छः आदमियों ने मुख्तलिफ़ रद्द अमल का इजहार किया। दो ने अपनी बंदूकें अजीब जानवरों पर तान लीं। एक ने जल्दी से इन्हें इशारा किया कि गोली ना चलाएँ। फिर एक ने अपनी नोटबुक में लिखना शुरू कर दिया। एक आदमी जो इतना खौफजदा था कि देख भी नहीं सकता था, उसने क्या किया, दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। बाकी बेयकीनी की आलम में घूरते रहे। तो कहानियाँ सच थीं, उन्होंने बलाओं को अपनी आँखों से देख लिया था। नोटबुक वाले साहब मिस्टर सिंह थे। उन्होंने बलाओं के बारे में कहानियाँ, बातें सुन रखी थी। वो ये साबित करने का उन्होंने तहैया कर लिया था कि ये कहानियाँ बिल्कुल झूठ हैं। फिर भी ऐसे आदमियों को ढूँढने में खासा ज़ोर बयां सर्फ करना पड़ा कि जो इन्हें बलाओं के भट्ट बलाओं के भट्ट तक ले जाते और इनके साथ बैठकर इंतज़ार करते, जबकि वो अपनी आँखों से इनका मुशाहिदा करते। वापस गाँव पहुंचकर मिस्टर सिंह ने अपने पाँच साथियों की हिजान भरी बातें नज़रअंदाज कर दी और इन बातों का जायज़ा लिया जो उन्होंने खुद जल्दी जल्दी में लिखी थी। उन्होंने लिखा था मखलूक मखलूक जो खौफनाक जानवर थे। उन्होंने ये भी लिखा था कि वो मखलूक जो थी दोनों हाथों पैरों के बल भाग रहे थे। एक के मुतल्लिक उन्होंने लिखा था कि हाथ पाँव और जिस्म एक इंसान जैसा, मगर सर कंधों को डांपने वाली किसी चीज़ की बड़ी सी गेंद जैसा था। ताहम इन्हें यकीन था कि ये जानवर बलाएँ नहीं हैं। जिस बात का इन्हें यकीन था वो ये था कि उन्होंने चार पाँच साल की उम्र के दो बच्चे देखे थे। जिस अंदाज में बच्चे हरकत कर रहे थे, इससे मिस्टर सिंह को यकीन हो गया कि वो भेड़ियों के साथ खासे तवील अरसे से रह रहे हैं। इस बारे में इन्हें कोई शक न था कि आगे इन्हें क्या करना चाहिए। इन्हें इनको निजात दिलाना थी। इन्हें जंगली जानवरों की तरह ज़िंदगी गुजारते रहने देने के बारे में उन्होंने सोचा तक नहीं। अगले रोज़ उन्होंने गाँव के मर्दों में से एक बचाने वाली टोली तश्कील दी और इस रेस्क्यू टोली के उसने बनाने की कोशिश की तो इनमें से कोई भेड़िया बच्चों को बचाने में या पकड़ने में इन्हें मदद देने पर आमादा ना था। वो अब भी यही यकीन रखते थे कि ये जानवर डेमन्स हैं। मिस्टर सिंह सात मील दूर एक और गाँव से मदद मांगने पर मजबूर हो गए। एक हफ़्ते बाद शिकारी टोली भट्ट की तरफ़ बढ़ी। वो चींटियों के बनाए हुए टीले के नज़दीक पहुँचे तो एक दायरे की शक्ल में फैल गए। अब आगे आगे ज़मीन को बजाते हुए वो मोहतात अंदाज में बढ़े। पेशकदमी उन्होंने कई छोटे जानवरों को डरा कर बाहर खींच लिया, मगर कोई भेड़िया नमूदार ना हुआ। मिस्टर सिंह टीले की जानिब बढ़े। उन्होंने दो आदमियों को हुक्म दिया कि वो दहाने को खोदना शुरू कर दें। उन्होंने घबराए हुए अंदाज में ज़मीन को खोदना शुरू कर दिया। मिस्टर सिंह ने इन्हें यकीन दिलाया कि वहाँ कोई डेमन नहीं है, मगर इससे किसी को तसल्ली ना हुई। वो अच्छी तरह जानते थे कि अंदर भेड़िए मौजूद हैं। वो किसी भी लम्हे एक तैश में आए हुए भेड़िए के नमूदार होने की तवक्को लगाए बैठे थे।
फिर अचानक क्या हुआ कि वाकई एक भेड़िया नमूदार हुआ, वो छलांग लगाकर भट से सामने आ गया। खोदने वाला उछल कर पीछे बढ़ा, पीछे हटा और भागकर घने झाड़, घने झाड़ी वाले पत्तों में घुस गया। किसी ने उसको फरार, इसकी फरार को रोकने की कोशिश नहीं की, बल्कि हुआ यूँ कि जानवर की अचानक रूनुमाई से खौफजदा होकर बाज़ आदमी भागने लगे। मिस्टर सिंह ने भागते हुए आदमियों पर चिल्लाना शुरू कर दिया, मगर एक और भेड़िया नमूदार होने पर खामोश हो गए। ये भेड़नी थी जो जुर्रत से अपने बच्चों की हिफाजत करने की कोशिश कर रही थी। इसने अपनी कमान कम, अपनी कमर कमान की और दांत निकाले। इससे पहले कि मिस्टर सिंह कोई हुक्म दे सके, चंद आदमियों ने इन पर कई तीर छोड़ दिए। मिस्टर सिंह जानवर को अजियत के आलम में उलट पुलट होते देखते रहे। अब इन्हें अपने आप पर तलखी और गुस्सा महसूस हुआ। वो भेड़ियों में से किसी को मारने का इरादा नहीं रखते थे। उन्होंने सिर्फ यही सोचा था कि वो सिर्फ भेड़िया बच्चों को बचाएंगे। अब उन्होंने झपट कर एक फावड़ा उठा लिया और चींटियों का टीला ज़ोर शोर से खोदने लगे। इनके खोदने से एक तर्स अमेज़, तरसनाक मंजर नमूदार हुआ। पोस्त और बालों के एक गेंद की सूरत में, एक ग्रुप की शक्ल में चार कांपते हुए वजूद सामने आए। ये ग्रुप भेड़ियों के दो बच्चों और दो नन्ही बच्चियों जो इंसान थी उन पर मुश्तमिल था। मिस्टर सिंह ने इस तरह के बच्चे पहले कभी नहीं देखे थे। इंसानों की हैसियत से इन्हें पहचानना तकरीबन नामुमकिन था। उन्होंने इन्हें भेड़ियों के बच्चों से अलहदा करने की कोशिश की तो वो गुर्राई और वो भेड़ियों की सी हरकतें कर रही थी और इनके हाथ पर एक ने काट लिया। यहाँ पे Wolf Children part one का इख्तिताम होता है। पार्ट टू नेक्स्ट वीडियो में दिखाया जाएगा।